ो धिया चılे का है 2022 चाहिए लिए सबसे वेःठ़ आप विडियो होगा तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखे गा हो सके तो बार वीडियो को छरूर देखे गा और अम उमेख है कि आप लोग यहाँ पर सय पर रिख जरूर करेंगे आप कि गई घोषना के अमसार बुंदेल खंड एक्स्प्रेसवे का उध्धाटन जून 2022 में किया जाएगा इस एक्स्प्रेसवे की कुल लम्माई कितनी है तो आपकी 296.070 किलोमेटर आपकी है इसका प्रारम भरत कूप्त कमा चित्रकूर्ट के निकट एवन समाप्ति जो है वो 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो आपके सामिल है एक्स्प्रेसवे के संरेखन पर पढ़ने वारी मुखे नदियों में बागेन, केन, स्यामा, चंदावन, बिरमा, यमना, बेतवास, सिंगर रादिस में सामिल है या पति गया है इसके निर्मार में बुंदेल, खंड, छेत्र, आगरा, लख तो इतनी जानकारी यहां पर पढ़ने थी, आगे बढ़ते हैं कोशन दिया है, आयोध्या एरपोल्ट, दिके साथ अप्रेल 2022 में उत्तरवदेश सरकार द्वारा भारती विवान पत्तन प्रादिकरण के मद्धिभूमी लीज एग्रिमेंट पर हस्तचर हुए हैं, और इस स सजार मद्मिक विद्याले, स्मार्ट कच्छाओं, खेल के मैदान, उचित सवचाले, उस्तिकाले, कंप्यूटर प्रयोग साला, कच्छा वा अन्यादुनिक सुद्दाओं को सुषजित किये जाएंगे, और उतरवदे सरकार दोरा आप्रेलिसन कायकल की जुस्तुरुआत ह हुई थी, वो आपकी वर्स 2019 में की गई थी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेशन आप सिकला कुछ अगया है, वारन रसी में विभिन परयोजनाओं का सीला न्यास और उद्धाटन, देख सकते हैं कि जो भी आपकी क्वेशन आपके हैं, करेंट फेर हैं, बहुत अच्छे परयोजना का सीला न्यास किया गया है, डेरी उत्पादों की गुनवत्ता और सुलच्छा सुनिशित करने के लिए, प्रधार मंत्री में प्रणाण चिन डेरी मार्क भी यापल लांच किया है, तो देख सकते हैं, राम नगर जो की वारन सी में प्रदेश के सबसे बड़े गोबर बायो सेंतर का सुभारम किया गया है, तो पहला इपन निकल के आगया, कि बताएगा कि सबसे बड़े गोबर बायो सेंतर का सुभारम कहां पर किया गया, तो राम नगर वारन सी में किया गया है, ठीक है, उतर प्रदेश भारत में सरवादी दूत्र पदन करने वाला यह राजवी आपका है ठीक है चले आगे बढ़ते हैं बीना पन की बहुत पाथ पाइप्लाइन परियोजना बीना जो आपका पढ़ता है वो आपके यमपी में पढ़ता है पन की जो आपके है उकानपूर के उत्तरवदेश में है अना जो कि 28 दिसंबर 2020 को प्रधानमंतिर न होता है देख सकते हैं 18 दिसंबर 2020 को प्रधानमंतिर नरिद मोदी ने उत्तरवदेश की साझापूर में गंगा स्पेस्वी की अधासिला रही थे तो कोश्चन आप से क्या बना कि गंगा स्पेस्वी की आधासिला जो रखी गई वह की कहां पर रखी गई यहाँ पर देख स है जो आपका ये गंगा इस्प्रेसवे है वो आपके 594 किलोमीटर है शुरुआत होगा मेरट के बिजवली गाउं से हना और यहां इस्प्रेसवे इलाहबाद के जुडारू पूर डांडू गाउं के निकर समत हो जाएगा अब यह बात आती है कि जो एक्स्प्रेसवे है वो से गुजरेगा यह कोशनार से पूछा जाएगा तो आपी बताइएगा कि इतने जिलों से गुजरेगा तो आके 12 जिलों से गुजरेगा समझ में आगया होगा प्वेंट है ना आगे बढ़ते हैं कि काम पूरा होने पर यहाराजी के परश्यमी और पूरी इलाकों को जोड 37 करून रुपए की लागा से बना जो स्रीकासिविस्मा धाम पर्योजना है इसके पहले चलंग का उध्गाटन उने कर दिया है पहले चलंग में कुल तेस भावनों का उध्गाटन किया गया है दिख सकते हैं तेस में आपके यह काफी चीज़े हैं और आगे आते हैं दूर आज यá और प्रयाग राज में राष्टी विधी विस्विद्यालै कर शिलाना की प्र्याग राज में प cynचिज कब भोणी पर इस्थापित किया रहा यहां पर देख सकते में पॉइंट आपको देखो दिया गया है यही पॉइंट आपको याद रखना है चलिए यहां पर देखो अपला दिया है यहां पर देखो दिया है कि आगरा और प्रयाग राज में और धोगी कलस्टर एक अगरस 2020 को केन सरकार ने आगरा यों प्रयाग राज में दो और धोगी कलस्टर विक्सित करने की अनुमती प्रदान की है कोरिशन आप से पूचेगा कि जो उत्तर देख में और धोगी कलस्टर हैं यह कहां पर इस्थापित किया जाने हैं तो अब यहां आपके आगरा में और आपके प्रयाग राज में इस्थापित किया जाने हैं राजा महिन प्रताफ सिंग के सम्मान में इस्थापित क्या जा रहा है याद रखे आगे बढ़ते हैं कोर्शन दिया गया है त्टर देश का प्रताम आयुसुशुद्याले जेत कि इस दियुखतर देश का प्रताम आयुसुद्याले पुरकपुर में महायोगी गोरकनाथ विशुद्यारे का भी उध्धाटन किया था या विशुद्यारे गुरूर्च नाथ चिकिसारे समिती गोरकनाथ मंदी द्वारा संचाली थे आपका ठीक है आगे बढ़ते हैं कोशन आप से पूछा गया है पुर्वांचल एस्पेसवे पुर्वांचल एस्पेसवे है उस्वोर्वांचल एस्पेसवे है या तो आप लोग 321 लगा सकते हैं तो यह पौणट आपको हो गया है को उध्गाटन किया गया है और आगे बढ़ते हैं कको पूकस करना है आगे बढ़ते हैं क्वेशन आप से दिया गया है कि देख सकते हैं यह एक्स्प्रेस वे लखनव जिले में लखनव सुल्तानपुर रोड इस्तित्र चंदर सराय गाउं से प्रारम होता है और गाजी पुर जिले में जो किस्तित है हादरिया गाउं तक इसमाप्त हो जाता है तो बात आती है कि यह जो एक्स्प्रेस वे है वो कितने जिलों से गुजरता है लेकिन यह जाता है वो कितने जीलों से जाता है तो आपके 9 जीलों से जाता है सबसे पहले लखनो से सुरुआ तो लखनो, वारवंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोद्या, अमेरिकन नगर, आजमगाड, मौ और आपके गाजीपुर तो यह लखनो से सिदा-सिदा पुर्वांचल की तरह जा रहा है, वो आपके 9 जीलों से होकर जाएगा यहाँ 6 lane expressway है, जिसमें भविस में 8 lane तक विक्सित किया जा सकता है यह जो आपका है, इसमें 6 lane है इस समय, और भविस में 8 lane तक विक्सित किया जा सकता है यहाँ पर देख सकते हैं, इस expressway पर सुल्तानपुर के कूरे भारगाओं की निकट 3.2 km लंबी, एक हवाई पट्टी का निर्मार किया गया है तो आप लगों से पुछा जाएगा, जो हवाई पट्टी का पर है, तो सुल्तानपुर की कूरे भारगाओं में बनाए गई है इस हवाई पट्टी पर वाई सिना की लड़ाकों विमान आपात काल किस्किती में लेंड कर सकते हैं, उडान भी बर सकते हैं और याद रिखेगा कि एक स्पेस्वे पर तीन हवाई पट्टी को निर्मार करने वाला उत्तर देश भारत का पहला राजी बन गया है कि कोई भी एक्सप्रेस वे तीन हवाई पट्टी को निर्माड करने वारा उत्तर देश का पहला राजी बन चुका है याद रखेगा है आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है यहाँ पर रसीन बांध पर योजना तो देखें दर्समाच 2021 को मुख्यमंत्री योगी इसका लोकार्मन किया गया है ठीक है ना चले यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कोशना आप सिग्राप उचा गया है यहाँ पर दिया है उत्तर देश में लैंड होल्डिंग्स यूनी कोड तो देख सकते हैं फरवरी 2022 में उत्तर देश सरकार ने राज में सभी प्रकार के कि मंत्री योगिया दितनात राष्टी पंचायती राजदीवस के उसर पर जालान जिले में इस्तित ग्राम एरी रामपुरा की ग्राम सभा की बैठक में सामिल होगे थे तो यह कितने कोशन आप से बन रहे हैं सबसे पहले राष्टी पंचायती राजदीवस के उसर पर यो दिन दियार उपाध्या पंचाय ससक्ति करण पुरुषकार प्रदान किया है ये कुशन आपको हमने अब्जेक्टिव में पढ़ाया भी था मौर्निंग में आर्था एक क्लास जो ने यूपी जी किके दिया था तो वहाँ पर हमने बताया था कि जो पंचायती राज दिवस थ किया है तो एक जी एक जालाउन को दिया गया है और दूसरा आपका मिरजश पुर को दीन दियार उपाध्या चायस सिर्दीकार प्रफुरश्वकार का हिंदी साहे संभीलन का हम पर उद्क किया है तो आपको आप देना आ पर प्रयागराज में कौन से नमर का था ठीक्तर नमर का था यह आकर 111 वर्सों कीतियास में अब तक कितनी साथ बार प्रयागराज में गवा है और यह इसके पहले का वुदा था उनीस किया जाता है जो दुरूपद मेला है यह कुषी कारेक्राम है जिसका युषन प्रतीमा फर्वरी मार्च में किया जाता है अगला कुशन जा है पांचवा उतरदेस दिवस समारो देखें वह 24 जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री योगिया दितनाज्य ने उतरदेस राजि के त्यत्र इस्थापना दिवस पर पांचवा उतर्फदेश का समारों का सुभारम किया पहली बार उतर्फदेश का आज़न हुआ ता 2018 में अना जब चलाया गया था क्या एक राज्ज्श एक प्रोडेक्शन वाला था सुभात यह वहाइद आपको याद रखना के तड़ पर, भात गारतकी 111 151 109 मंदिल on को मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने पंडीत गोविंद बलब पंत सांस्ति कुप्वन लखनों में आयूत उत्राखंड महऊसों का सुभारम किया। कि यह किया पहारी तो आपके लखनों में किया है। किये गये थे ठीक है और कुल में आक लगबग देखा जाए 11,90 अधिपों को फ्रोजलित किया गया था यहाँ पर आगे बढ़ते हैं क्वेशन आप से अगर आप पुछा गया है तो आपको डारेक्ट बताना है का लगनो ठीक है चले आगे बढ़ते हैं क्वेशन दिया गया ह है चर्चित बिक्ति में आपके आगए हैं ठीक है चले अमर रजपूत भी अभी आए पिडिया मांगने लगे डिवीजन में बहुत फैयदा मिलता है अभी तक त्वाह रहे नहीं थे अब आई क्लास में तुरंत ज़िलने लगे के सथ जिए पीडिया भेथ दीजिए बस ब व्यां चैनot देख supposedlyंदे दुछ किमे को घृरás ऑंत यहां पर देख सकते यहां पर देख सकते विए यहां माया गोबिंद कोई है और लिखा भी है, इनका निदान हुआ है और इनका जन्म भूआ था, कहाँ पर रापके लखड़ू हुआ था, ओगे बढ़े एग्डा कुछन है, गीतान्जली सीरी कौन है, गीतान्जल सीरी जो आपकी हैं, वो कौन है, तो अप्रया 2022 में, गीतान्जल सीरी के उपन्यास, र सामिल किया गया है और टाम्स-आप-सेंड हिंदि की पहली रचना है याद लेके इसे ज से न्तरस्थि भुकरप्रुशकार के मैन पूरी में हुआ था अगरा कोशन देखें दिया गया है एराप से आरती राणा और निर्जा माधो आरती राणा एवं निर्जा माधो ये कौन है तो देखे 8 मार्च 2022 को अंतराश्टी मैला दिवस के अउसर पर रामनात कोविंद ने मैला ससक्ती करण की दिशा में आसाध अतर्वदेश की आरती राणा को वर्थ 2020 के लिए तता निर्जा माधो को 2021 के लिए नारिफ सस्थी परुसकार के लिए समानित किया गया है ठीक है ना आगे बढ़ें अगरा हैं मोसिन राजा मार्च 2022 को मोसिन राजा ने उतर्वदेश राज हाज समिती के अध्यच के होता है याद रखेगा तो मोसिंग रजा कौन है तो यह हद समिती के अध्यच हैं आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है 37 महाना तो देखें आप लोग जब पड़ रहे हैं विधान सभा का रिजल्ट तो यह जरूरा पड़ेंगे 37 महाना के बारे में तो देखें 29 मात दुल् विधान सभा अध्यच हैं तो याद रखेगा यह कौन से नंबर के हैं तो आपके 33 नंबर के या आपके विधान सभा के अध्यच हैं महामरा इसे पहले योगी सरकार के पैlek कारीकार में और दोगी विधास मंत्री थे नगर विकास, राज्यमंतरी, खादिक, रामेव्ड, आपके मंत्री रहे हैं देख सकते हैं वहां कुल आठ बार विधायक चुने गये हैं याद रहें ते तरफ से शोला से शत्रा जन्वरी 2022 की मद्यात्री को प्रसित कत्क नरतक बिर्जु महाराज जिनका वस्तिक नाम था ब्रज मोहनमेष्र आप से question ये भी पुन सकता है कि विर्जु महाराज का वास्तिक नाम क्या है तो अगर आप नहीं पढ़ा है तो आप जवाब नहीं दे सकते हैं इसलिए हम आपको ऐसा पढ़ा रहे हैं ताकि आपको याद रहेगा एक बार नहीं दोबार वीडियो देखोगा तो आपको यादी हो जाएगा तो देखो कर्थक नरत विर्जु महाराज का वास्तिक नामता ब्रज मोहन मिस्र इनका निदान हो गया है सब लोग जानते हैं इनका जन्मवास्ता चार परवरी 1937 को तकालीन हांडिया जो कि वर्तमान में प्रेयागराज जीले की एक तैसिल है ये प्रेयागराज जीले की एक तैसिल है उन्हें 1974 में संगीत नाड़क अकादमी पुरुषकार दिया 1986 में पदम विभूषण मिला 1987 में काल दास सम्मान मिला 2002 में लका मंगेशकर पुरुषकार भी सम्माने किया गया 2012 में उन्नाइक कथारूं फिल्म के लिए सवसेश्ट कारियोग्राफी के लिए भी इने तुरुषकार मिला था एक और भी आपका क्वेशन है 2016 में उन्हें फिल्म बाजी रौमस्तानी के गाने मोहेर रंगदो लाल में कोरिड़ोर के लिए फिल्म फियरावाट से फी सम्माने किया गया था तो आपसे ज़्यादा ज़्यादा ये पुंशी का 2016 बाला पूर सकता है ठीक है चलिए आगे पढ़ते हैं कोशन दिया गया है क्यारे सोनम किंणर नाम सुना होगा आप लोगोंने ये सोनम किंणर है कौन तियाद रिखेगा कि सोनम किंणर है ये उत्तरदेश सरकार द्वारा सोनम किंणर को उत्तरदेश टांसजेंडर वोलफेयर बोड का उपाधेश निक्तिकिया गया है तियाद रिखेगा कि उत्तरदेश वेलफेयर बोड का जो उपाधेश है आपके सोनम किंणर है याद रिखे तो यह राहुल गांधी के खिलाप इन्होंने अमेठी से चुनाओ इन्होंने लड़ा था जो कि आपके वर्तमान में उत्तरदेश टांसिजेंडर विलफेर वुड़ का उपादेश निक्ति किया गया है सोनम किन्नर को ठीक है चले यहां पर आगे हाँ बिल्कुल बात है फिम कौन है तो आपकी कंगना रानौत है याद रिखेगा ज्योंकि 2018 से यह आपकी उत्पाद आपका चालू है और अगला यहां पर देख से यह कारिक्राम जो था 24 जनोरी ठार को लांच किया गया था एक जन पर एक उत्पाद तो यह आपको याज हो जागा ठीक है अगला कल्य गर जीले की अत्रावली में हुआ था कब हुआ था 1922 को वा था कल्यार सिंग देख सकते हैं कई बार आपके उत्तरवदेश के मुक्यमंतरी भी रहे हैं और 2014 से 19 तक राजस्थान के भी राजपाल रहे हैं बिहार में भी राजपाल रहे हैं तो जून 2012 में वारण रसी निव अधर्वदेश क्या गया है तो आप बताएंगे प्रताप सिंगे हिंदूस्थाने के अध्यागराज में हैं आगे आते हैं डाक्टर राम बाबु हरित जून 2016-2016 को उत्टरवदेश क्या गया है किसे डाक्टर राम बाबु हरित को जो कि आगरा के हैं अगला साती देखो जाए कि साज आपूर के मितलेश कुमार और सुन बद्रे के राम नरीश पास्वान को भी आयोग में उपाद्देच और 15 अनिसदर्सों को भी नामित्या गया है आगे आते हैं अनुप चंदर पांड सेवा निवरत रहे हैं अगरा बताएं करे नुप चंदपांडे अनुप चंदपांडे हो गया चले हो गया को न्यामूर्त ये 17 ऐलाव रायर नियुक्ति को अधिकर अधिकार आयोगी देश жизнь नियुक्ति क्या गया है र्कैर किया कर देश के बात पत लोग सभार की निर्वाचन शेस साथ बार यह सांसत ही रहे हैं और पहली बार हमारी गाउं में उतरे थे हैलिकाप्टर से तो हम लोग देखने गए थे कि छोटे चोटे थे हमारे में हैलिकाप्टर से ठीके देखने गए थे हेलिकाप्टर का Иetr Ilai टाल इनका चंडी पंडित्राजन मिस्र इनका चुनाओंच निजी था, हंड तो आप कहेंगे सास्त्री गायक से है सास्त्री गायक से है सास्त्री गायक में उन्हें अपने भाई साजन मिस्री के साथ जोड़ी मसूर थे मलदा पंडित राजन और पंडित साजन इनकी जोड़ी मसूर थी किसके लिए तो ख्याल सैली के लिए बहुत ही जाने जाते थे या 13 माई 2022 को उत्तर देश के रामपुर जिले की ग्राम पंचैद पटवाई में भारत का पहरा अमरत सरुवर का गाटन केंदरी मंतरी मुक्तार अबास नकवी और उत्तर देश की जल सक्की मंतरी सुतंतर देव सिंग द्वारा किया गया है। एन एस डी सी आई तथा हिंदूस्तान ओर्स प्राइवेट लिम्टे के मद्य वारानसी में इसकी इंडिया अंतराश्टी के इंदर की स्थापना के लिए समझाओता आपका हुआ है। मैं पुरी जीले में जो आपका सैनिक स्कूल है इसका नाम परवर्टिर के जनरल विपिन रावत के नाम पर करने का नेड़ा लिया गया है। जनरल विपिन रावत जुकी भारत के पहले चीफ आप डिफेंस थे अधात सीडियास थे आप लोग जानते हैं। यह वी कोशन आपका अच्छा है इसे नोट करिएगा और आगे बढ़ते हैं कोशन है जेवर जेवर के आप लोग जानते होंगे जेवर के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो देखे वाई जेवर अंतरास्टी हवाई एड़ा है जोकी 25 नोबर 2220 को प्रधान मंत्री नेन मोदी ने जेवर गौतम बुद नगर में नोएडा अंतरास्टी हवाई एड़ा को आधार सिला रखी थी। अंतरास्टी ग्रेन फिल्ड हवाई एड़े क्रूप में या हवाई एड़ा गौतम बुद नगर जीले में यमना इस्प्रेस्वे अंतरास्टी विकास प्राधिकरण के लिए आपके 6th runway के साथ यह बनाया जा रहा है यहां पर देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं कोशन आप विक्सित के रहा है यह तकनीकी दोरा यह प्रदूसर्ण नियंतरन टावर है कहां पर आपके तुनवेडा में आपका है इसाप विकने के लिए बन रहा है बन जाएंगे विवेद्दिये जाएंगे चले बहुत अच्छे आजमगड में देखिए क्या जरूरी है आजमगड 2021 को केंद्री ग्राह और स्यकारिता मंत्री अमित सा ने आजमगड में आजमगड राज विस्विद्याले की अदार सिला रखी है प्यादरी कि आजमगड राज विस्विद्याले की अदार सिला रखा है किसने तो केंद्री ग्राह और स्यकारिय मंत्री अमित सा ने रखा है महाराजा वण कर दिया गया है है या प्रागे बढ़ते हैं कुर्षी ना वस्री द्रमें प्रतान नहीं किया है वोकल फ्र लोकल के अलावा इस और वेस्ट वह रांप और अगला यहाँ आपर देखो दिया है शूकर छेतर सोरो के हुं ना आपका चर्चा में आया है, तो सोरो जो आपका है, यहाँ आपका चर्चा में आया है, तो गोरागपुर में प्राणी उधान का लोकारपन, देखो ऐ 27 समार्च 23 को, उतरदेश के मुख्मंतरी योगिया प्रादि तुनाथ ने गोरपुर में सहीद अस्वाक उल्ला प्राणिक खांव दान का लोगार्पन किया है कानपुर लखनों के बाद या राजी में स्थापित तीसला ब्रहत सिर्डी का ये चिडिया घर होगा लेकिन आपको वरता देए कि उत्तर देश में किंद्री चिडि योगी आधितनात की घोषना की अंसार ठाकुर रोशन सिंग पंडित रामप्रसाद बिसमिल और अस्वाक उल्ला खां का इसमारक साज आपुर में बनाया जाएगा तो इसमें ठाकुर रोशन सिंग को इलाहबाद अर्थत प्याग राज में नैनी इस्तित मलाका जेल में र लड़क उल्ला खां को फैजावाद जिल में फांसी दी गई थी लड़काई गए थी अना इस कारण से इन तीनों के कैसे के लिए साज आप उने